हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी कुंभ राशि या कुंभ लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा, बड़ी भविष्यवाणी 27 फरवरी से लेके 16 अप्रैल, ये जो समय है ये बहुत महत्वपूर्ण है। बड़ी भविष्यवाणी क्यों? क्योंकि एक बड़े ग्रह के स्थिति में परिवर्तन होने जा रहा है और बड़े समय के लिए, लंबे समय के लिए, क्योंकि ये स्थिति अब 27 फरवरी, ये थोड़ा आपको लेट वीडियो प्राप्त हो रही है प्रिय दर्शकों, क्योंकि ये वीडियो आपको पहले ही प्राप्त होनी चाहिए। इसके पहले बहुत सारी वीडियो चैनल में आई, इसकी वजह से ये वीडियो लेट है। क्योंकि प्रिय दर्शकों, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं देवगुरु बृहस्पति ने अपना जो नक्षत्र परिवर्तन किया है, अब देवगुरु बृहस्पति भरणी नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। इस समय 3 फरवरी से ही ये गोचर करना प्रारंभ कर चुके हैं। और ये नक्षत्र जो भरणी नक्षत्र है, ये शुक्र का नक्षत्र माना जाता है। शुक्र इसके अधिपति ग्रह माने जाते हैं। और प्रिय दर्शकों, मैंने 27 फरवरी क्यों लिखी? क्योंकि 27 फरवरी से देवगुरु बृहस्पति अब द्वितीय चरण में गोचर करेंगे, क्योंकि अभी तक प्रथम चरण में गोचर कर रहे थे और अब द्वितीय चरण में गोचर करते हुए क्या प्रभाव डालेंगे हम समझेंगे। तो प्रिय दर्शकों, बड़ी भविष्यवाणी क्यों आपने समझ लिया। आइए आप जानते हैं कि ये जो गुरु का नक्षत्र परिवर्तन है ये क्या प्रभाव लाएगा, क्योंकि शुक्र आपके भाग्येश भी होते हैं और सुखेश भी होते हैं, और देवगुरु बृहस्पति आपके आय भाव के अधिपति और धन भाव के अधिपति दोनों ही माने जाते हैं, और इस समय आपके तृतीय भाव में गोचर कर रहे हैं। तो इसलिए देखा जाए तो प्रिय दर्शकों, बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है कि आपके जीवन में ये क्या प्रभाव डालेंगे, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके जीवन में उन स्थितियों को प्रदर्शित कर रहे हैं जो कि हर व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण है। क्योंकि आप जानते होंगे, आपने बहुत सारी वीडियो देखी होगी कि शनिदेव जो आपके राशि के, आपके लग्न के अधिपति हैं, वो खुद इस समय अस्त हो चुके हैं। तो ऐसी अवस्था में अब क्या रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि शनिदेव से आप पहले से पीड़ित हैं, तो अब क्या कुछ अच्छा होने वाला है और क्या सावधानी रखनी चाहिए, क्या उपाय करने चाहिए, हम समझेंगे। तो प्रिय दर्शकों, आप अपने जीवन में यदि धन को लेकर परेशान थे, आय के साधन बहुत प्रयत्न करने के बाद भी नहीं बन रहे थे, तो क्योंकि अब सुख भाव के अधिपति और भाग्य भाव के अधिपति के नक्षत्र में देवगुरु बृहस्पति गोचर करेंगे तो आय में वृद्धि करने वाले हैं। अब धन आगमन होने वाला है, साथ में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा और आपकी इच्छाएं, आपकी ड्रीम भी पूरे होने वाले हैं।
इसके अलावा देखा जाए तो प्रिय दर्शकों, यदि घर परिवार से संबंधित कोई समस्या थी, घर परिवार में कलह का माहौल बना हुआ था, या प्रॉपर्टी से संबंधित या किसी भी तरह देखा जाए तो समस्याएं थी, वो अब दूर होने वाली हैं। आपके वाणी में ओजस आने वाला है, तेजस आने वाला है, जिससे लोग आपके वाणी से प्रभावित होने वाले हैं। जो लोग आपके वाणी से अभी शत्रु बन रहे थे वही अब आपका सहयोग करेंगे। प्रिय दर्शकों, आपके जो भी काम रुके हुए हैं उनमें अब तेजी आने वाली है, क्योंकि भाग्य भाव के अधिपति के नक्षत्र में देवगुरु बृहस्पति गोचर करेंगे, जिससे भाग्य का भी साथ दिलवाएंगे और कहीं ना कहीं आपको इसका लाभ मिलेगा। और जब भाग्य का साथ मिलता है तो कहते हैं ना कि भाग्य जिसका प्रबल होता है उसके लिए सब कुछ अच्छा हो जाता है, सब कुछ अनुकूल हो जाता है। तो इस समय भाव जागृत की स्थिति बनने जा रही है। साथ में आप अपने जीवन में दुखों से, समस्याओं से परेशान हैं, तो अब जीवन में सुकून आने वाला है, सुख आने वाला है। आप चाहते थे चाहते थे कि मैं घर ले लूं, गाड़ी ले लूं, बंगला ले लूं, जो भी चीज़ें लग्जरी की चीज़ें आप प्राप्त करना चाहते थे, बहुत समय से प्रयासरत थे, परंतु अब ये समय आ गया है जिस समय आप प्राप्त कर सकेंगे। इसके अलावा देखा जाए तो प्रिय दर्शकों, आपके जीवन में यदि लोगों का सहयोग नहीं मिल रहा था, चाहे आप जॉब कर रहे हों, बिजनेस कर रहे हों, नेता हों, या कोई भी ऐसा काम कर रहे हैं जहां लोगों का सहयोग अति आवश्यक है, और हर जगह तो आवश्यक है, परंतु कुछ क्षेत्र ऐसे होते हैं जैसे राजनेता जो होते हैं, या आप बिल्डर हैं, या आप दुकानदार हैं, या कोई अब जैसे कंपनी में है वहाँ पर मैनेजर हैं या सुपरवाइजर हैं, बड़े लेवल पे हैं जहाँ पर लोगों का खासकर वहाँ पर सहयोग होता है। तो ऐसी स्थिति में कहा जाए तो देखा जाए तो इसमें आपको लोगों का सहयोग मिलने वाला है। तो प्रिय दर्शकों, आपने अभी समझा कि आपको क्या-क्या फायदा होंगे, क्या लाभ देने वाले हैं देवगुरु बृहस्पति नक्षत्र परिवर्तन करते हुए। परंतु सावधानियां भी समझना बेहद जरूरी है, क्योंकि जितना आपने प्रेम से सुना, ध्यान से सुना कि लाभ क्या मिलेगा, उससे ज़्यादा ध्यान से सुनने की ज़रूरत है कि सावधानी क्या रखनी है। क्योंकि आप ये जानते होंगे कि शुक्र और देवगुरु बृहस्पति आपस में ये मित्र नहीं शत्रु हैं, आपस में इनकी पटती नहीं है, जमती नहीं है। और शनिदेव की ये जो राशि है कुंभ राशि या कुंभ लग्न है, तो इसके लिए देवगुरु बृहस्पति कारक नहीं कहलाते हैं, अकारक ग्रह कहलाते हैं। तो पहली बात तो ये कि शत्रु के नक्षत्र में देवगुरु बृहस्पति का गोचर करना। फिर दूसरी बात ये कि आपके लिए कारक ग्रह नहीं है।
तो फिर ये लाभ तो देंगे, परंतु साथ में कुछ समस्याएं भी तो देंगे, क्योंकि उनका एक दूसरा रूप भी तो है जो कि अकारक की स्थिति में है। तो क्या सावधानी रखनी चाहिए प्रिय दर्शकों? सावधानी आपको यही रखना है कि जो भी आप पैसे खर्च करें उन्हें आप सही जगह खर्च करें। जैसे मैंने बताया कि आपको धन लाभ होने वाला है, आपके सुखों में वृद्धि होगी, आपके लग्जरी लाइफ में वृद्धि होगी, परंतु शुक्र कौन है? सुखों को देने वाला, परंतु साथ में सुख के साथ भोग, और जब भोग की स्थिति बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो फिर वही हमारे जीवन में समस्याएं उत्पन्न करता है। अर्थात जो आपके पास धन आएगा उसे सही जगह में खर्च करना ये बेहद जरूरी होगा। ऐसा नहीं कि सुखों के चक्कर में आप अपना पैसा गंवा बैठे। साथ में प्रिय दर्शकों, इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि आपका चरित्र, आपका मन, आपकी वाणी पवित्र रहे। अपने मन को स्थिर रखना होगा और विपरीत के प्रति आकर्षित होने से आपको बचना होगा। विपरीत के प्रति आकर्षित होने की वजह से जीवन में अपमान की स्थिति और बड़ी ऊंचाई पहुंचने में सबसे बड़ी बाधा की स्थिति बन सकती है। आय जो होगी वो बेफजूल के खर्चे में जा सकती है। तो इसलिए इन बातों का बेहद आपको ध्यान रखना चाहिए। साथ में प्रिय दर्शकों, कोई कितना हितैषी क्यों ना हो, कितना आपका मित्र क्यों ना हो, परंतु अपनी बातें शेयर नहीं करनी है। ये जो 16 अप्रैल तक देवगुरु बृहस्पति यहाँ रहेंगे तब तक तो अपनी बातें कोई भी शेयर नहीं करनी है, क्योंकि होगा क्या कि लोग आपकी बातें जानेंगे, आपके रहस्य को जानेंगे और उसी का फिर फायदा उठाएंगे। कहते हैं ना कि शत्रु हमेशा हमारी कमजोरी ढूंढता है कि इसकी कमजोरी क्या है। तो आपकी कमजोरी का, आपके प्लानिंग का, आपने सुना होगा कि कई लोग बहुत अच्छी प्लानिंग किए, बहुत अच्छा उन्होंने रिसर्च वर्क किया, बहुत अच्छा आ, काम किया, तैयारी किया, परंतु उसका क्रेडिट कोई दूसरा ले गया। वही स्थिति बन रही है। तो आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा। बाकी देखा जाए तो कुंभ राशि वालों के लिए काफ़ी ये लाभदायक समय कहा जाएगा, क्योंकि ये आशा की एक किरण है जो कि साढ़े साती में आपके लिए बन के आई है। क्योंकि भाग्येश और धनेश आयेश सुखेश, अर्थात चारों तरफ से लाभ ही लाभ दिख रहा है, परंतु शनिदेव अस्त हैं, साढ़े साती है, उसका भी प्रभाव होगा। इसीलिए मैंने सावधानियां भी आपको बताई हैं कि सावधानी क्या रखना है। तो प्रिय दर्शकों, आइए अब हम जान लेते हैं उपाय क्या करना चाहिए? तो उपाय के रूप में आप जो कर रहे हैं, आप हनुमान जी की आराधना कर ही रहे होंगे, बस उसी को जारी रखिए। साथ में यदि संभव हो तो भैरव जी की आराधना आप विशेष रूप से कर सकते हैं। यदि आपके पास समय हो तो भैरव जी को जो भी आपके पास उपलब्ध हो वो प्रसाद चढ़ा सकते हैं, या उनका मंत्र पूजा पाठ जो भी आप कर सकें तो वो कर सकते हैं, क्योंकि भैरव जी के मंदिर मिलना थोड़ा मुश्किल होता है, कम मिलते हैं। तो आप फिर हनुमान जी की आराधना कर सकते हैं यदि भैरव जी नहीं है आप कहीं आसपास। हाँ, आपसे मंत्र पूजा पाठ जो बन सके आप कर सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण बात ये कि यम दीप जलाना है दक्षिण दिशा में, संध्या काल या तो रात्रि में जलाना है। तो ये उपाय करें प्रिय दर्शकों, और कमेंट में जय बजरंगबली लिखना है और लिखने के साथ आपको बोलना भी है। और महत्वपूर्ण जानकारी मैं बता दूं कि अब ग्रहों की स्थिति में बड़े परिवर्तन होने वाले हैं, तो ज़रूर चैनल से जुड़े रहें, क्योंकि आने वाले समय में बड़े बड़े परिवर्तन होने जा रहे हैं। ये जो मार्च का महीना आने वाला है, इसमें ग्रह स्थितियां बहुत कुछ चेंज होने वाली हैं, जिससे आने वाले समय में आपको जानकारियां प्राप्त हो सके। और कुछ महत्वपूर्ण वीडियो हैं जो कि आपके लिए बेहद इंफॉर्मेशन देने वाली, जानकारी देने वाली हैं, जिनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो वहाँ भी आप जाके विजिट कर सकते हैं या प्ले लिस्ट में भी आप जाके चेक कर सकते हैं, तो वहाँ पर भी आपको महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त होंगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।